Hello everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Fixed Deposit के इंटरेस्ट रेट्स के बारे में। आपने शायद सुना होगा कि कुछ बैंक्स ने और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन ने पिछले वीक से अपने जो FD के रेट हैं वो बढ़ाने शुरू किए हैं। तो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि भाई एक तो RBI ने कोई रेपो रेट में चेंज नहीं किया है, दूसरा सिस्टम में बहुत ज्यादा liquidity है, तो फिर ये बैंक्स और NBFC अपने इंटरेस्ट रेट क्यों बढ़ा रहे हैं। तो हम इस वीडियो में इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि एज एन इन्वेस्टर हमें इस टाइम पे क्या करना चाहिए। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम बात करें लेटेस्ट डेवलपमेंट की, तो पिछले दो वीक्स में कुछ नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन जैसे कि HDFC limited और Bajaj Finserv और कुछ बैंक्स जैसे कि HDFC Bank और ICICI Bank ने अपने Fixed Deposit के इंटरेस्ट रेट को थोड़ा बहुत बढ़ाया है। और ये तब किया गया है जबकि जैसा कि माना जा रहा था Reserve Bank of India अभी इंटरेस्ट रेट में कोई भी बदलाव नहीं करेगा, और आज उन्होंने वही किया कि उन्होंने जो रेट्स हैं रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट दोनों को ही अनचेंज्ड रखा है। और अगर बात की जाए बढ़े हुए रेट्स की तो आप इस टेबल में देख सकते हैं इस पेज पे, जैसे कि HDFC Bank ने शॉर्ट टू मीडियम टर्म यानी कि एक साल से 18 महीने की जो उनकी Fixed Deposits हैं उसमें 10 बेसिस पॉइंट से अपना इंटरेस्ट रेट बढ़ाया है। उसके अलावा ICICI Bank ने अपना मीडियम टू लॉन्ग टर्म में रेट्स बढ़ाए हैं, लगभग इन्होंने भी 10 बेसिस पॉइंट के आसपास अपने रेट्स को बढ़ाया है। और Bajaj Finserv की बात की जाए तो उन्होंने 30 बेसिस पॉइंट अपने रेट्स को बढ़ाया है मीडियम टू लॉन्ग टर्म में। और HDFC limited ने शॉर्ट टर्म में अपने रेट्स को कम किया है थोड़ा, लेकिन लॉन्ग टर्म के जो उनके रेट्स हैं उनको उन्होंने लगभग 15 बेसिस पॉइंट से बढ़ाया है। तो अब अगर बात की जाए कि भाई FD rates को बढ़ाया क्यों गया है, जबकि RBI जैसा कि माना जा रहा था वो रेट्स को अनचेंज रखेगा, उन्होंने अनचेंज रखा है। इसके अलावा सिस्टम में बहुत ज्यादा liquidity अभी भी बनी हुई है, तो ऐसे में बैंक्स को और NBFC को रेट बढ़ाने की जरूरत क्या पड़ी। तो अगर हम कुछ कारण जानने की कोशिश करें तो पहला कारण हो सकता है कि जो treasury bill है यानी कि जो गवर्नमेंट शॉर्ट टर्म के लिए पैसा लेती है जब उनको पैसे की जरूरत होती है, तो उसमें इंटरेस्ट रेट बढ़े हैं mid-September के बाद से। जैसे कि तीन मंथ का जो treasury bill होता है उसमें 20 बेसिस पॉइंट से उसका इंटरेस्ट रेट बढ़ा है, सिक्स मंथ्स के जो treasury बिल्स हैं उसमें 40 बेसिस पॉइंट से रेट बढ़ा है, और 10 साल का जो बेंचमार्क यील्ड है वो भी 6.16% से 6.39% हो गया है Sept.15 के बाद से लेकर अब तक। तो ऐसा माना जा रहा है कि शायद Fixed Deposit Rates भी जैसे कि मार्केट रेट्स बढ़े हैं तो उसके चक्कर में कुछ बैंक्स और NBFC ने बढ़ाए हैं।
इसके अलावा दूसरा अगर रीजन हम सोचें तो ये हो सकता है कि जो क्रेडिट ग्रोथ है वो लगातार बढ़ रही है। अभी जो नाइनटीन नवंबर को डेटा आया था उसमें 7.1 परसेंट थी year over year credit growth rate और ऐसा माना जा रहा है कि ये जो मार्च 2022 तक ये 8 परसेंट और अगले साल 10 परसेंट तक बढ़ सकती है। तो जो भी लेंडर्स हैं वो भी, भी तैयारी कर रहे हैं कि जो क्रेडिट ग्रोथ बनेगी यानी कि बढ़ेगी यानी कि उसके बाद लोग उनसे जब कर्जा लेने आएँगे तो उनके पास इनफ पैसा होना चाहिए तो वो कस्टमर से Deposit Rate बढ़ा के डिपॉजिट ज्यादा से ज्यादा कलेक्ट करना चाहते हैं। इसके अलावा अगर और रीजन की बात की जाए तो अभी पीछे क्या हुआ था कि जैसे ऑल टाइम लो पे हैं अभी इस टाइम पे इंटरेस्ट रेट, तो डिपॉजिटर्स क्या कर रहे हैं वो अभी शॉर्ट टर्म deposits कर रहे हैं ताकि जैसे ही इंटरेस्ट रेट बढ़े वो लॉन्ग टर्म के लिए तभी FD को बुक करें। तो हो सकता है कि जो थोड़े से लॉन्ग टर्म रेट्स बढ़ाए गए हैं कुछ बैंक्स और NBFC के द्वारा, तो उनका रीजन ये है कि वो चाहते हैं कि लेंडर जो है उनके साथ लॉन्ग टर्म कमिटमेंट करें रादर देन शॉर्ट टर्म में अगर रेट्स बढ़ जाते हैं तो वो पुरानी वाली एफडीज को ब्रेक करके नई एफडीज पे जा सकते हैं। तो इसलिए शायद एक और रीजन ये हो सकता है कि लेंडर्स चाहते हैं कि उनको वो लॉन्ग टर्म कमिटमेंट दें। इसके बाद चौथा रीजन ये हो सकता है कि जब पेंडेमिक आया था उसके बाद Fixed Deposit Rate इतने ज्यादा कम हो गए थे कि कई लोगों ने सोचा कि यार Fixed Deposit में क्यों डाला जाए, हम सेविंग अकाउंट में ही रख लेते हैं, क्योंकि कोई ज्यादा फायदा नहीं था और ऊपर से वहाँ पे थोड़ी कमिटमेंट थी और अगर आप उसे ब्रेक करते हो तो आपको पेनल्टी भी देनी पड़ती है, इंटरेस्ट भी कम पड़ता है। तो उसके चलते जो सेविंग बैंक में लोग अपना पैसा रखने लगे थे और उसको अगर समझा जाए तो आप Reserve Bank of India के करंट डेटा से समझ सकते हैं। जैसे कि जो नवंबर नाइनटीन्थ को जो डेटा था आउटस्टैंडिंग deposits का वो एक सौ सत्तावन पॉइंट आठ लाख करोड़ था और अगर इसमें से इस करंट और सेविंग अकाउंट्स की बात की जाए तो वो 18.2 लाख करोड़ था, जिसमें कि पिछले साल के मुकाबले 20.46% का इंक्रीज देखा गया था। और वहीं FD का डेटा दो एक सौ उनतालीस पॉइंट अट्ठावन लाख करोड़ था, लेकिन उसमें सिर्फ 8.5% का इंक्रीज देखा गया था। तो इस वजह से भी शायद बैंक्स कोशिश कर रहे हैं कि कस्टमर जो है Fixed Deposit में पार्क करें फंड ताकि उनकी लॉन्ग टर्म कमिटमेंट मिल सके जब भी उनको पैसा चाहिए हो क्रेडिट ग्रोथ आने के बाद। और ऐसा लगता है कि जैसे कि इन्होंने रेट्स बढ़ाए हैं, इनमें से कुछ टॉप बैंक्स हैं, टॉप NBFCs हैं, तो दूसरे प्लेयर्स भी इनको फॉलो करेंगे और अपने रेट्स बढ़ाएँगे और at the end of the day ये सब कस्टमर्स के लिए बहुत ही अच्छी बात होगी क्योंकि पीछे रेट्स इतने गिर गए थे और हम सभी किसी ना किसी क्वांटिटी में Fixed Deposit करा के रखते हैं और खासकर जो सीनियर सिटीजन है उनके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट रेगुलर इनकम का सोर्स है। तो ये एक अच्छी न्यूज़ है कि अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ते हैं थो, थो, थोड़ी सी स्टेबल इनकम बढ़ेगी।
तो अब अगर बात की जाए कि भाई ऐसे में हम इन्वेस्टर्स को क्या करना चाहिए, तो कुछ जो सुझाव हो सकते हैं उसमें से जैसे पहला सुझाव ये है कि लॉन्ग टर्म FD में आप इन्वेस्ट करना अभी अवॉइड कीजिए अगर आप कर सकते हैं तो, आ, क्योंकि नॉर्मली ऐसे टाइम में सबसे पहले अगर जब रेट्स बढ़ाए जाते हैं तो शॉर्ट टू मीडियम FD में बढ़ाए जाते हैं। उसके अलावा अगर आप एक साल या उससे कम की अगर आप FD करते हैं और इस बीच में अगर रेट्स बढ़ जाते हैं तो आपकी जैसे ही वो FD मैच्योर होगी तो आप हायर रेट पे दोबारा से उसको बुक करा सकते हैं। अगर आप अभी से ही पाँच साल या दस साल की FD में करा देंगे तो अगर उसके बाद आप ब्रेक करते हैं तो आपको पेनल्टी भी देनी पड़ेगी और ओवरऑल जब भी आप ब्रेक करोगे तो उस पीरियड का आपको इंटरेस्ट मिलेगा जो कि काफी कम होगा। तो ये एक सोल्यूशन हो सकता है। इसके अलावा अगर आप ऐसा नहीं कर सकते, आप चाहते हैं कि नहीं अगर ये रेट बढ़े ही ना बहुत टाइम तक और तब हमें बहुत नुकसान हो जाएगा, तो उस केस में आप एक FD लाडर स्ट्रेटेजी फॉलो कर सकते हैं। ये क्या होती है कि आप इसमें एक, अगर आपको एक बड़ी FD करानी है उसकी जगह पे आप मल्टीपल छोटी-छोटी FD कराएँ। जैसे एग्जांपल के लिए अगर आपको एक पांच लाख की FD करानी है तो उसको आप पांच पार्ट्स में डिवाइड कर दिए, कर दीजिए एक एक लाख के। तो एक FD को आप एक साल के लिए बुक कराइए, एक को दो साल के लिए, तीन साल के लिए, चार साल के लिए और पांच साल के लिए अलग-अलग एक लाख रुपए बुक करा दीजिए। उसके बाद क्या होगा, पहले साल के बाद जब आपकी एक लाख वाली FD मैच्योर होगी तो तब आप उसको पांच साल के लिए अगले उसको रिन्यू करा सकते हैं, और जब दो साल बाद वाली FD मैच्योर होगी तो उसको भी आप पांच साल के लिए कर सकते हो। तो सिमिलरली जैसे ही आप FD मैच्योर होगी उसको आप लॉन्ग टर्म के लिए करा सकते हैं। तो इन ए वे आपकी लाडर बन जाएगी जिससे कि आपकी हर साल FD मैच्योर होती रहेंगी। तो इनकेस इंटरेस्ट रेट बढ़ते हैं तो आप उसका फायदा उठा सकते हैं। और ओवरऑल जो अगर आप अभी अवॉइड करते हैं लॉन्ग टर्म FD में करना तो उसमें हो सकता है कि अगर रेट बढ़े ही ना तो उसमें नुकसान हो जाएगा। तो ऐसे केस में आपको एवरेज रिटर्न आती रहेगी। तो हर साल जो रेट चल रहे होंगे उसके बेसिस पे आपकी लॉन्ग टर्म एफडीज बुक होती जाएंगी। तो ये एक स्ट्रेटेजी हो सकती है। और इसके अलावा आप तीसरी ऑप्शन देख सकते हैं कि फ्लोटिंग रेट ऑप्शंस देख सकते हैं। हालांकि बहुत ही कम बैंक ये ऑफर करते हैं, जैसे कि आज की डेट में इंडियन ओवरसीज बैंक और आईडीबीआई बैंक फ्लोटिंग रेट के टर्म डिपॉजिट ऑफर करते हैं। तो ये क्या होते हैं, इसमें ये होता है कि भाई जो इंटरेस्ट रेट होता है वो किसी बेंचमार्क इंटरेस्ट रेट के साथ टाई अप होता है, लिंक होता है, जैसे कि रेपो रेट हो सकता है या कोई और रेट। तो जैसे ही अगर वो चेंज होगा तो आपका भी इंटरेस्ट रेट बढ़ या घट जाएगा। और इस इसमें क्या होता है कि डिपॉजिटर को अगर मान लो कि कल को इंटरेस्ट रेट बढ़ते हैं तो आपके भी जो FD के रेट हैं वो बढ़ जाएंगे। जैसे फ्लोटिंग लोन्स होते हैं ऐसे ही फ्लोटिंग FD होते हैं, लेकिन इसमें आपके पास ऑप्शंस बहुत ही कम है क्योंकि दो ही बैंक ऑफर करते हैं। आपको अपने बैंक से चेक करना पड़ेगा कि अगर ऐसी कोई और ऑप्शन उनके पास अवेलेबल है। इसके अलावा आप ये कर सकते हैं कि RBI के जो फ्लोटिंग रेट बॉन्ड्स हैं उसमें आप कर सकते हैं, या अब तो उन्होंने रिटेल डायरेक्ट करके एक वेबसाइट भी लॉन्च की है जहां से आप डायरेक्टली इनको परचेज कर सकते हैं।
तो इसमें जो सात साल का इंटरेस्ट है वो 7.15% है और इसमें हाफ ईयरली आपको इंटरेस्ट दिया जाता है और वो नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट के इंटरेस्ट के साथ लिंक होता है। तो कल को अगर एनएससी का सर्टिफिकेट आई मीन एनएससी के इंटरेस्ट रेट बढ़ेंगे या घटेंगे तो आपका भी इंटरेस्ट रेट अकॉर्डिंगली चेंज हो जाएगा। तो ये कुछ तरीके हैं जिससे कि आप ऐसे टाइम में जबकि बहुत ही अनसर्टेनिटी बनी हुई है रेट्स को लेकर के, तो आप कुछ तरह से अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने कमेंट्स देकर फीडबैक दीजिए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.